भोले शंभू भोलेनाथ के इस पवित्र पावन पर्व पे sach bedhadak चैनल के सभी दर्शकों का, सभी भक्तों का आज का दिन बहुत मंगलमय हो। महाशिवरात्रि के इस पावन पर्व की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। दर्शकों, शिवरात्रि, महाशिवरात्रि अपने आप में एक पर्व नहीं, शिव की रात्रि है जिसमें बुद्धिजीवी भी भाग लेता है। तो भगवान भोले शंभू भोलेनाथ के जो भक्त रहे, चाहे वो बुद्धि से पैदल हो, चाहे वो राक्षस हो, भूत हो, प्रेत हो, बोले हो या बहुत ज्यादा अपने क्षेत्र के अंदर होशियार हो, वह सभी के लिए भोले के द्वार आज खुले हैं। तो आज का दिन तो अपने आप में एक पावन पर्व के रूप में मनाया जाता है। तो इसलिए आज के दिन कोई कमी न रह जाए, इस परिपूर्णता के साथ आज के दिन की शुरुआत करनी चाहिए। भोले शंभू भोलेनाथ के इस पावन पर्व हर व्यक्ति विशेष का यह विचार रहता है वो किस तरह से भोले की पूजा पाठ करे, किस तरह से कुछ ऐसा कर ले कि भोले प्रसन्न हो जाए। शास्त्रों में अनेकों अनेक युगों में हमने देखा है, ब्रह्मा जी ने, विष्णु जी ने तो सोच समझ के आशीर्वाद दिए हैं, लेकिन भोले शंभू भोलेनाथ ने जो जिसने मांगा वह दे दिया। तो हर व्यक्ति विशेष चाहता है कि जो मुझे चाहिए वो मुझे मिल जाए, चाहे सुयोग्य कन्या हो, चाहे व्यापार हो, चाहे ज़मीन संबंधित घर का कार्य हो या अन्य कोई विशेष सफलता हो। और अब तो चूंकि राजनीतिक दौर चल रहा है, देश का सबसे बड़ा जो पावन पर्व है मई में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, तो तमाम राजनीतिज्ञों के भी मन में रहता है, चाहे वो किसी भी पार्टी के हो, कि हमें भी भोले के आशीर्वाद से सफलता मिल जाए। तो दर्शकों, आज हम जानेंगे आज के दिन मूलांक के अनुसार आपको क्या भोले शंभू भोलेनाथ को चढ़ाना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं दर्शकों, मूलांक एक सूर्य का अंक है एक, दस, उन्नीस और अट्ठाईस जन्म तारीख वालों के लिए। चूंकि यह सूर्य का अंक है, सूर्य सदैव सफेद रंग का प्रतीक माना जाता है, इसलिए आप भोले शंभू भोलेनाथ के शिवलिंग पे दही का जो अभिषेक रहता है वह आपके लिए करना सर्वश्रेष्ठ रहेगा। किसी भी शिव मंदिर में जाइए, मंदिर में जाने के बाद आपसे पहले अगर किसी ने पूजा अर्चना कर रखी है तो शिवलिंग पे जो भी सामग्री है वो हटाइए, जलाभिषेक कीजिए, शिवलिंग को जल से नहलाई, उसके उपरांत दही का अभिषेक कीजिए, तो मूलांक एक वालों के लिए सदैव लाभदायक रहेगा।
महिलाएं जो रहती है वो लाल, पीले, गुलाबी, केसरिया रंग के वस्त्र धारण करके जाएं और जो पुरुष रहते हैं वो जाए किसी भी स्वरूप में, लेकिन मंदिर में अगर निज मंदिर में जब स्वयं पूजा करें, लाल रंग की धोती या पीले रंग की धोती या सफ़ेद रंग की धोती के साथ पूजा अर्चना करनी चाहिए। मूलांक दो चंद्रमा का, ये तो भोले शंभु भोलेनाथ का अंक है। दो, ग्यारह, बीस और उनतीस जन्म तारीख वालों के लिए, क्योंकि दो का अंक इतना ज़्यादा पावरफुल है आज के दिन, तो पंचामृत का जो अभिषेक रहता है, दूध, दही, घी और शहद, इसका अभिषेक आज के दिन चंद्रमा प्रधान व्यक्ति दो, ग्यारह, बीस और उनतीस जन्म तारीख वाले अगर करते हैं, हर तरह से कोई काल सर्प दोष अगर आपके जीवन में चल रहा है, किसी तरह की उठापटक चल रही है, तो वो खत्म हो जाएगी और आज के दिन जो भोलेनाथ से मांगेंगे आपको मिल जाएगा। मूलांक तीन, यह अंक ज्योतिष का सर्वश्रेष्ठ अंक माना जाता है, तीन, बारह, इक्कीस और तीस जन्म तारीख वालों के लिए, चूंकि गुरु का अंक है, गुरु का जो रंग रहता है वह पीला जो रंग रहता है वह सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। तो आज के दिन दूध में केसर डाल के शहद का अभिषेक और या फिर गन्ने के रस का अभिषेक अगर शिवलिंग पे किया जाए तो भोलेनाथ के प्रसन्नता का भाव बहुत उन्नतिशील रहेगा। आपका गुरु चंद्रमा के सानिध्य में, कहते ना, जब बुद्धि बहुत ज़्यादा कुशाग्र हो जाए, बुद्धि जब सूर्य के साथ आके पूर्ण रूप से पावर में आ जाए तो उस व्यक्ति को कोई रोक नहीं सकता। तो आज के दिन दूध में केसर मिलाकर अगर भगवान शिव के अभिषेक किया जाए तीन, बारह, इक्कीस और तीस जन्म तारीख वाले, तो निश्चित रूप से आप बहुत अच्छा फल प्राप्त करेंगे। और माथे पे चंदन का तिलक आज तीन के अंक वालों को लगाना चाहिए। मूलांक चार, चूंकि यह राहु का पितरों का अंक माना जाता है और भोले की तो बारात में सारे भूत प्रेत पितृ राक्षस हर तरह की श्रेणी के योनि के लोग शामिल रहते हैं, तो अपनी पितरों की प्रसन्नता के लिए भी हम विशेष रूप से आज भोलेनाथ को अर्पण कर सकते हैं। चार, तेरह, बाईस और इकतीस जन्म तारीख वालों को आज के दिन भोले शंभु भोलेनाथ के घी का जो अभिषेक रहता है वह चढ़ाना चाहिए। गुलाब के पुष्प अर्पित करने चाहिए और घी का अभिषेक जो रहता है वह करने से निश्चित रूप से आपको लाभ की स्थिति रहेगी। मूलांक पांच बुध का, यह भगवान श्री गणेश का, भगवान शिव के जो पुत्र हैं उनका अंक माना जाता है। पांच, चौदह और तेईस जन्म तारीख यह अपने आप में विश्वास का, व्यापारिक लेन देन में सफलता का अंक माना जाता है। अगर व्यापार में बहुत बड़ी सफलता आपको आज चाहिए तो निश्चित रूप से भोले शंभू भोलेनाथ के जो फलों का श्रृंगार रहता है, हरी सब्जियों का श्रृंगार रहता है, वह आपको करना चाहिए। दूध का तो अभिषेक करना ही करना है, लेकिन फल और सब्जियां जितनी ज़्यादा आप भोले शंभू भोलेनाथ को आज अर्पित करेंगे, हर तरह से कार्य में सिद्धि रहेगी। मंदिर में बैठकर ओम नमः शिवाय की एक माला भी पांच के अंक वालों को आज जाप करनी चाहिए। तो यह जाप अपने आप में बहुत निरंतरता बनाए रखेगा, स्वास्थ्य में आपको जबरदस्त अनुकूलता प्रदान करेगा। मूलांक छह शुक्र का देवी कृपा का अंक है। माँ आदि शक्ति माँ पार्वती का जो स्वरूप है वो शिव के बिना अधूरा है। अर्ध नर नारीश्वर जो भगवान शिव की प्रतिमा में देखा जाता है, तो छह के अंक वाले जो छह, पंद्रह और चौबीस तारीख वाले हैं, उन्हें अर्ध नर नारीश्वर भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। जितनी पूजा भगवान शिव की करते हैं उसी के अनुरूप माँ पार्वती की भी पूजा आपको करनी चाहिए। तो भोले शंभू भोलेनाथ के दूध, दही, घी, शहद और चीनी मिलाकर पंचामृत का जो अभिषेक है वह आपको करना चाहिए। तो उससे भगवान शिव बहुत प्रसन्न रहेंगे। पूजा के उपरांत माँ पार्वती और शिव को मौली जो रहती है, मौली का जो गंठजोड़ है वह जोड़ना चाहिए। तो शिव पार्वती का जो प्रेम रहेगा उससे आपके जीवन में भी भरपूर प्रेम रहेगा। विवाह नहीं हो रहा, विवाह में कोई बाधा है, या विवाह होने के बाद अगर किसी तरह की रुकावट या बाधा या कोई ना कोई कलेश अगर चल रहा है, तो पंचामृत के अभिषेक से निश्चित रूप से आपको अपने कार्य में सफलता मिल जाएगी। शुभ रंग जो बात करें अगर मूलांक छह वालों के लिए, लाल जो रंग रहेगा दर्शकों बहुत लाभदायक सिद्ध होगा। मूलांक सात केतु का जल देवता का अंक माना जाता है। सात, सोलह और पच्चीस जन्म तारीख वालों के लिए, चूंकि केतु अपने आप में एक राक्षस ग्रह माना जाता है, लेकिन उसके सर नहीं होता, और जिस व्यक्ति के ऊपर केतु का प्रभाव रहता है वह निरंतर चिंतन में रहता है, अकेलापन महसूस करता है, उससे अपने ही धर्म के प्रति विरक्ति पैदा हो जाती है, वह धर्म कर्म के कार्यों से बहुत दूर चला जाता है। तो केतु की शांति के लिए, स्वयं की उन्नति के लिए आज सात, सोलह और पच्चीस जन्म तारीख वालों को भगवान शिव के मंदिर में निश्चित ही शहद का और गन्ने के रस का, पहले शहद का अभिषेक कीजिए, फिर गन्ने का अभिषेक कीजिए, उसके उपरांत चावल जो रहते हैं अक्षत, वह भोले शंभू भोलेनाथ को आप अर्पित कीजिए। निश्चित रूप से आपको सवा महीने के अंदर केतु संबंधित कोई बाधा या केतु की महादशा का कोई कुप्रभाव आपके ऊपर चल रहा है तो निश्चित रूप से खत्म हो जाएगा। सात के अंक वालों को आज सपरिवार पूजा करनी चाहिए, अकेले मत जाइए। आप घर के किसी न किसी व्यक्ति को साथ में लेकर जाइए। मूलांक आठ, यह चूंकि शनि का अंक है, आठ, सत्रह और छब्बीस जन्म तारीख वालों के लिए, तो आठ का अंक दर्शकों जो रहता है शनि का रहता है, और शनि का नाम सुनते ही हर व्यक्ति विशेष के मन में ये बात आ जाती है, कहीं इसके दुष्प्रभाव रहे, कहीं ना कहीं शनि की साढ़े साती या ढैया रहा तो जीवन में बहुत कलेश या उठा पटक हो सकते हैं। लेकिन आज के दिन भगवान शिव को आप गुलाब जो रहती है, अरबी जो रहती है, अनेक तरह के जो सुगंध रहते हैं, इत्र जो रहते हैं, उनका अगर श्रृंगार किया जाए, उनका अगर अभिषेक किया जाए तो भगवान शिव बहुत प्रसन्न रहेंगे। पहले आप दूध का अभिषेक कीजिए, उसके उपरांत मोगरे के जो पुष्पों की माला रहती है वह भोले शंभू भोलेनाथ को अर्पित करते हुए भस्म जो रहती है, अरबी जो रहती है, गुलाब जो रहती है, वह भोलेनाथ को अर्पित कीजिए। तो निश्चित रूप से शनि आपकी कुंडली में किसी भी भाव में क्यों न बैठा हो, आज के दिन वो भोले शंभू भोलेनाथ के सानिध्य में पूर्ण रूप से आशीर्वाद प्रदान करेगा। यह तो कोर्ट कचहरी का भी मालिक माना जाता है, तो कोर्ट कचहरी संबंधित अगर कोई दिक्कत चल रही है तो उसमें भी आपको विजयश्री प्राप्त होने के योग बन जाएंगे। मूलांक नौ, चूंकि यह मंगल का अंक है, मंगलमुखी सदा सुखी भोले शंभू भोलेनाथ का अंक माना जाता है, और भोले शंभू भोलेनाथ जो बजरंग बली जो रहते हैं, भोलेनाथ के सोलहवें अंश के रूप में देखा जाता है। तो मंगल प्रधान जो लोग रहते हैं उन्हें आज के दिन जो ठोस चीज़ें रहती है, किसी भी तरह के मिष्ठान का, दही का, घी का, फल फ्रूट का, सामूहिक रूप से जो ठोस चीज़ें रहती है उनका अभिषेक करना चाहिए, उनका श्रृंगार करना चाहिए, वह भोलेनाथ को अर्पित करनी चाहिए। मंगल प्रधान व्यक्ति को नंदी अपने आप में महादेव की सवारी रहती है। देश का प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो या मुख्यमंत्री या कोई वरिष्ठ अधिकारी हो या अन्य कोई व्यक्ति, अगर ड्राइवर नहीं होता तो उसकी गाड़ी अटक जाती है। उसी तरह से जो विश्व स्वरूपा भगवान शिव है, जो पूरे विश्व के, पूरे ब्रह्मांड के कर्ता धर्ता है, उन्हें भी अगर जाना होगा तो नंदी की सवारी आवश्यक रहेगी। तो नंदी की पूजा भी मंगल प्रधान व्यक्तियों को करनी चाहिए। दर्शकों, हमारी फोन लाइन भी खुली हुई है। अगर कोई व्यक्ति विशेष भोले शंभू भोलेनाथ से संबंधित महाशिवरात्रि के इस पावन पर्व से जुड़ा हुआ कोई प्रश्न करना चाहे तो आप हमारी टेलीविज़न स्क्रीन पे जो फोन लाइन दिख रही है आप उस पर कॉल करके हमसे जानकारी ले सकते हैं। दर्शकों, भगवान शिव की पूजा अर्चना कैसे मूलांक के अनुसार की जाए यह हमने जाना।
लेकिन विशेष रूप से एक सामान्य व्यक्ति कैसे मंदिर में जाकर पूजा अर्चना करे तो उसके बारे में हम जानेंगे। आप घर से जब निकलें तो अगर महिलाएं हैं तो लाल, पीला या केसरिया कलर के वस्त्र धारण करें और पुरुष जो रहते हैं उन्हें निज मंदिर में धोती पहनकर पूजा अर्चना करनी चाहिए। तो आप जैसे ही शिव मंदिर में जाएं, आसन पे विराजिए, सबसे पहले मंदिर में जब भी हम प्रवेश करें तो नॉक करना चाहिए। वैसे आज महादेव के द्वार खुले हैं, लेकिन फिर भी घंटी बजाकर या नॉक कर कर अंदर प्रवेश करें। आसन के ऊपर विराजमान होइए। भगवान शिव की शिवलिंग के ऊपर किसी ने भी आपसे पहले पूजा अर्चना कर रखी है, वह सारी सामग्री आप हटा दीजिए। उसके बाद जलाभिषेक जो रहता है मंदिर में, भगवान शिव के जल चढ़ाइए, शिवलिंग को पूरी तरह से स्नान करवाइए। उसके उपरांत आप चाहे पंचामृत लाए हैं, दूध लाए हैं, शहद लाए हैं, कोई जूस लाए हैं या अन्य प्रकार की कोई सामग्री लाए हैं, उससे ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए भगवान शिव के आप अभिषेक कीजिए। बहुत ही तसल्ली, बहुत ही शांति के अनुरूप कीजिए और इस बात का ध्यान रखिए कि जब आप पूजा करें तो कोई और व्यक्ति विशेष रूप उसमें विघ्न न पैदा करे। अभिषेक के उपरांत भगवान शिव को दो इलायची, दो लौंग चढ़ाइए। पूजा की जो सुपारी रहती है वह भगवान शिव को चढ़ानी चाहिए। जनऊ भगवान शिव भी ब्राह्मण स्वरूपा माने जाते हैं तो उन्हें जनऊ भी धारण करवानी चाहिए। उसके उपरांत पीले रंग के पुष्पों की माला और गुलाब के पुष्पों की माला तो आप चढ़ा सकते हैं, लेकिन मोगरे के जो पुष्पों की माला रहती है वह चढ़ाना और भी लाभदायक रहता है। बील पत्र यह अपने आप में भगवान शिव का भोजन स्वरूप माना जाता है, इसलिए बील पत्र आक के पुष्पों की माला भी भगवान शिव को आपको अर्पित करनी चाहिए। उसके उपरांत इत्र जो रहता है, सुगंध जो रहती है, वह भगवान शिव को चढ़ानी चाहिए, लगानी चाहिए। शिवलिंग पे इस तरह से तसल्ली से इत्र लगाइए कि शिव इतने प्रसन्न हो कि तुरंत प्रभाव से आपके सारे कष्ट हर लें। निश्चित रूप से भगवान शिव को इस तरह से प्रसन्नता स्वरूप अगर आप इत्र लगाते हैं, हर तरह से कष्टों से मुक्ति मिलेगी। उसके उपरांत चंदन से भगवान शिव के तिलक कीजिए और फिर मौली से भगवान शिव का और माँ पार्वती जी का गंठजोड़ कीजिए। उसके उपरांत भगवान गणेश की, कार्तिक जी की और माँ पार्वती जी के तिलक कीजिए। उन्हें फूल, वस्त्र, आभूषण और श्रृंगार के समान अर्पित कीजिए, प्रसाद अर्पित कीजिए।
अंत भाव में अगर आपका कोई गुरु मंत्र है तो वह जाप कर सकते हैं, अन्यथा मंदिर में किनारे बैठकर ओम नमः शिवाय की अगर जाप किए जाए, शिव चालीसा का अगर जाप किया जाए, शिव तांडव स्तोत्र का अगर जाप किया जाए तो शिव की प्रसन्नता के भाव में कोटि कोटि आपकी तरफ से वंदन, अभिनंदन और नमन रहेगा। यह जो नमन का भाव है, यह महाशिवरात्रि के इस पावन पर्व पे भगवान शिव के प्रति आपका एक अकोटि से प्रणाम माना जाता है। तो इस तरह से हम शिव मंदिर में भगवान शिव की पूजा अर्चना बहुत ही ठंडे और तन्मयता के साथ पूरी कर सकते हैं। अक्सर लोगों के मन में यह भाव रहता है कि हम उतना तल्लीनता के साथ पूजा अर्चना नहीं कर पाएंगे, समय की अल्पता रहती है, कैसे बस भगवान शिव को प्रसन्न कर लें। तो शिव मंदिर में आज के दिन दर्शन तो जरूर कीजिए और जलाभिषेक के साथ दूध चढ़ा दीजिए, भोलेनाथ उसी में प्रसन्न हो जाएंगे। लेकिन कहते हैं कि जितनी मेहनत की जाए सफलता का प्रतिशत उतना बड़ा रहता है। तो आज के दिन तो भगवान शिव की शरण में जाइए और कुछ तो समय निकालिए। समय की अल्पता तो जीवन भर रहेगी, समय निकालना पड़ता है, मिलता किसी को नहीं है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों के मन में रहता है, जन्म होने के उपरांत कुंडली दिखाते हैं या किसी ने बोला रहता है कि आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है, नासिक में या उज्जैन में जाकर पूजा अर्चना कीजिए। तो दर्शकों, नासिक उज्जैन अपनी जगह पवित्र स्थल है, लेकिन महाशिवरात्रि वाले दिन अगर कोई व्यक्ति विशेष अपने काल सर्प दोष की पूजा अर्चना स्वयं करना चाहे तो वह भी उसके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगी। काल सर्प दोष की पूजा, पहले तो काल सर्प दोष होता क्या है, आपकी जन्म कुंडली जो लग्न कुंडली रहती है उसे देखिए, उसमें राहु और केतु के बीच में अगर सारे ग्रह आके बैठ जाएं तो निश्चित रूप से आपके कुंडली में काल सर्प दोष है। अगर चंद्रमा बाहर है फिर भी काल सर्प दोष माना जाता है। हाँ, सूर्य, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, यह जो पावरफुल ग्रह रहते हैं, अगर इनमें से एक भी बाहर है तो आपकी कुंडली में काल सर्प दोष भंग हो गया है, किसी भी तरह का नेगेटिव परिणाम आपके ऊपर नहीं रहेगा। तो इसलिए काल सर्प दोष की पूजा के लिए चांदी या तांबे के नाग नागिन का जो जोड़ा रहता है वह आज के दिन आप शिव मंदिर में शिवलिंग पे चढ़ाइए। उसके उपरांत आप दूध का सवा किलो दूध का अभिषेक कीजिए तो निश्चित रूप से काल सर्प दोष का स्वयं आप समाधान कर लेंगे। और जब नाग नागिन के जोड़े के ऊपर आप दूध से अभिषेक कर रहे हैं, उस समय यह मन में प्रार्थना ओम नमः शिवाय के जाप के साथ आपको करनी है कि हे भोले शंभु भोलेनाथ, हर तरह से इस दोष से मुझे मुक्ति मिले, मुझे मेरे कार्यों में सफलता मिले, भूल से भूल वश भी मुझसे कोई भूल हुई हो तो उस भूल का मुझे क्षमा प्रार्थी मानते हुए अपना पूर्ण आशीर्वाद आप प्रदान करें। इस तरह से आप स्वयं बिना किसी व्यक्ति विशेष के सानिध्य के, बिना किसी खर्च के आप काल सर्प दोष की पूजा अर्चना कर सकते हैं, क्योंकि यह दोष आपके व्यक्तिगत जीवन के अंदर, आपके कार्यों के अंदर, आपके व्यापार के अंदर, संतान प्राप्ति के अंदर बहुत तकलीफ या कष्ट दे सकता है। अक्सर देखा जाता है जिनके काल सर्प दोष रहता है उस व्यक्ति को संतान की प्राप्ति नहीं होती, या तो लड़कियां ही लड़कियां बहुत है, या पुत्र ही पुत्र बहुत है, या संतान तो है लेकिन उसे संतान का सुख नहीं मिलता, संतान उनसे बहुत दूर रहती है। तो इस तरह से संतान संबंधित कोई भी बाधा, रुकावट या कष्ट हो तो भगवान शिव की पूजा अर्चना करने के बाद हम उसमें सफलता प्राप्त कर सकते हैं। महाशिवरात्रि का आज पावन पर्व है। पूरे विश्व में, पूरे भारतवर्ष में भगवान शिव के पूर्ण स्वरूप की हर तरह से विधि विधान से पूजा अर्चना का माहौल है। आप उज्जैन देखिए, नासिक देखिए, त्र्यंबकेश्वर देखिए, केदारनाथ बद्रीनाथ में देखिए, हर तरह से ज्योतिर्लिंगों के ऊपर छोटे से छोटे शिव मंदिर में पूजा पाठ का भाव है। यह भाव इसीलिए है दर्शकों क्योंकि भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। आपको विशेष कोई मंत्रोच्चार की, विशेष कोई यज्ञ अनुष्ठान की आवश्यकता नहीं रहती। आप हर तरह से पूजा पाठ करके भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं। एक चीज, हर व्यक्ति विशेष रोग से बहुत परेशान रहता है, रोग से कैसे मुक्ति पाए, क्योंकि शरीर में जब तक आप रोग से ग्रसित रहेंगे, आप निरोग नहीं रहेंगे, तो किसी भी कार्य को पूर्ण तसल्ली के साथ नहीं कर पाएंगे। चाहे कितना भी पैसा हो, आप पैसे से सारे सुख नहीं खरीद सकते, क्योंकि जब तक आपका शरीर काया निरोग न हो। तो स्वास्थ्य संबंधित उन्नति प्राप्त करने के लिए आज के दिन सामूहिक रूप से सपरिवार, समित्र मंडली और या किसी विद्वान व्यक्ति के सानिध्य में चावल का जो अभिषेक रहता है, अक्षत, क्योंकि चावल जो रहते हैं अपने आप में काया निरोगिता के कारक माने जाते हैं। तो आज के दिन चावल का जो अभिषेक रहता है वह अगर शिवलिंग पे किया जाए तो निश्चित रूप से आप निरोग रहेंगे। और भोले शंभु भोलेनाथ सदैव सुयोग्य वर या वधु देने के लिए भी माने जाते हैं। अक्सर आपने देखा होगा लड़कियां जो रहती है सोमवार के व्रत करती है, 16 सोमवार कर लिए सुयोग्य वर प्राप्ति के लिए। लेकिन शिवरात्रि वाले दिन आज हम आपको ऐसा प्रयोग बताने जा रहे हैं दर्शकों, जिससे किसी भी तरह का विवाह संबंधित बाधा रुकावट चल रही है, सवा महीने के अंदर आपका विवाह संबंधित कार्य संपन्न हो जाएगा।
आज शाम ढलने के बाद जब भी अंधेरा हो जाए उसके उपरांत आप किसी भी शिव मंदिर में जाइए, पहले श्रद्धा अनुसार भगवान शिव की पूजा अर्चना कीजिए। उसके उपरांत सवा किलो जो शहद रहता है हनी, उसका अभिषेक ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए बहुत धीमी धारा के साथ भगवान शिव का अभिषेक कीजिए तो निश्चित रूप से शहद जो रहता है वो विवाह के लिए बहुत सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। आज के दिन शाम ढलने के बाद अगर कोई व्यक्ति विशेष जो कुंवारा है, विवाह नहीं हो रहा, सवा किलो शहद का सवा किलो शहद का अभिषेक किया जाए तो निश्चित रूप से आपको विवाह संबंधित कार्यों में सफलता मिल जाएगी। तो इस तरह से महाशिवरात्रि के इस पावन पर्व को हम हर तरह से भोले शंभू भोलेनाथ की पूजा अर्चना करके मना सकते हैं। और इसी तरह से आपको महाशिवरात्रि के इस पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का दिन बहुत मंगलमय हो। सभी दर्शक भगवान शिव का पूर्ण रूप से आशीर्वाद ले, यही मंगल कामनाएं, यही शुभकामनाएं।